नमस्कार, आदाब। मैं मारूफ मिलन रहमानी और आप News 24 Seemanchal देख रहे हैं। आज हमारे साथ bahadurganj vidhansabha से AIMIM के कंफर्म कैंडिडेट Anzar Nayeemi साहब है हमारे साथ। चलिए, टिकट मिलने के बाद उसकी ये पहली इंटरव्यू है, चलिए उनसे बात करते हैं कि इसका आगे का प्लान और चुनाव की रणनीति क्या है। स्वागत है आपका News 24 Seemanchal.
नमस्कार, स्वागत आपके जितने व्यूअर्स हैं सबका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं।
टिकट तो आपको मिल गया, अब नॉमिनेशन कब?
19 को मैं नॉमिनेशन करूंगा।
19 को, यानी 33,000 वोट लाने वाले कैंडिडेट का टिकट काट कर आपको दिया गया है। आला कमान आप पर भरोसा किया है। अब आपको कितना भरोसा है कि आप इस सीट को निकाल ही लेंगे?
मुझे पूरा विश्वास है और पूरा विश्वास के साथ मैं इलेक्शन लड़ रहा हूं। और 4 महीना से लगभग हम जो मेहनत कर रहे हैं, लोगों का जो मोहब्बत मिला, लोगों में जो मकबूलियत बढ़ी, उसी बिना पर मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं इंशाअल्लाह 90,000 प्लस वोट लेके आऊँगा।
आप इन 4 महीने में पूरा bahadurganj vidhansabha घूम लिए,
जी, पूरा घूम लिया हूँ
तो अगर लोगों की ये सवाल है, यानी लोगों का ये सवाल है कि लोग कह रहे हैं कि ज़मीनी पकड़ आपसे ज़्यादा मुसव्विर साहब का है, फिर टिकट आपको कैसे मिल गया?
मैं उस बारे में कमेंट नहीं करूँगा, क्योंकि हम लोगों के टीम का जो, हम लोगों का जो मजलिस जो है AIMIM party, ये सर्वे कराती है और ये एक सर्वे नहीं कई सर्वे कराती है ये। और ये जो यहाँ का जो हैदराबाद की जो टीम आई, जो किसी को मालूम भी नहीं होता है कि यहाँ सर्वे होता है, सर्वे किया कौन किया, जो हमारे बिहार सदर हैं उनको भी मालूम नहीं होता है। ऐसा टीम आकर के सर्वे करके गई है यहाँ से, जिस पर मेरा मतलब जब ये बताया गया टिकट का जब अनाउंसमेंट हुआ, उससे पहले मुझे बताया गया कि मेरा 72% ये था, मैं मतलब मेरे फेवर में था जी, तब जा कर के टिकट मुझे हुई है
आपके फेवर में 72% टिकट आपको मिल ही गया है।
जी।
तो अब आप bahadurganj की जनता की दिल को कितना जीत पाएंगे?
मैं पूरी कोशिश करूंगा, मैं bahadurganj के जनताओं से ये गुजारिश करूंगा कि वो एक बार मौका दें मुझे और मैं उनके उम्मीद पर खरा उतरूंगा। और मुझे पूरी उम्मीद है कि bahadurganj जनता मन बना चुकी है, क्योंकि मैं जब घूम रहा था लोगों का एक ही ये था कि आप टिकट लेके आइए और बाकी हम लोग आपको जिता करके भेजेंगे। और इंशाल्लाह मैं वो काम कर दिया हूँ। और मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ के जो वोटर हैं, जो यहाँ की अवाम है, वो मुझे अपना पूरा मत दे, वोट दे करके कामयाब कराएंगे।
4 टर्म से विधायक तौसीफ आलम के विकास के बारे में आप क्या कहेंगे?
विकास तो हुआ ही नहीं है। आप अगर घूमेंगे, मैं जो पूरा क्षेत्र घूमा विधानसभा का, कहीं ऐसा आपको नज़र नहीं आएगा कि ये 16 साल में कहीं बेहतर काम हुआ है। काम को बुनियादी स्तर पर ही शुरू करना होगा, चाहे वो रोड का काम हो, पुल पुलिया का काम हो, नाला का काम हो, चाहे बिजली का, आप terhagachh में बिजली की जो समस्या है, जो नदी जो सैलाब ज़दा इलाका है, जो उसमें जो काम होना है, यानी कहीं भी काम नहीं, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, शिक्षा का मामला हो, कहीं भी बेहतर ढंग से काम नहीं हुआ है।
लोग कह रहे हैं कि हैदराबाद में ओवैसी हॉस्पिटल है, ओवैसी स्कूल है, उस ओवैसी हॉस्पिटल और स्कूल को आप लोग यहाँ तक ला पाएंगे?
जी कोशिश रहेगी, मेरे जितने बड़े लोग दोस्त हैं, मैं उन लोगों से गुजारिश करूंगा कि उसी टाइप का स्कूल यहाँ खुले जो गरीब बच्चों से फीस नहीं ले और अमीर लोगों से फीस ले करके, जैसे वहाँ हैदराबाद में चल रहा है उसी टाइप का हॉस्पिटल भी हो। मेरा कोशिश रहेगा, मेरा विज़न है, मैं उस पर काम करूंगा इंशाल्लाह। वो मेरा आने वाला दिन ही बताएगा कि मैं क्या करूंगा, लेकिन मेरी कोशिश है कि ऐसा स्कूल खोले जहाँ गरीब बच्चे मुफ्त में तालीम पाएँ और अमीर बच्चों से उसका फीस लिया जाए, और ऐसा हॉस्पिटल भी बने जहाँ गरीब लोगों का मुफ्त में इलाज हो और अमीर लोगों से उसका सही जो मुआवजा है, जो फीस है, लिया जाए।
और टिकट के होड़ में bahadurganj vidhansabha से खास की बहुत सारे लोग थे, हसन जावेद थे, मसवीर साहब थे, नफीस हैदर थे, मासूम रजा साहब थे, तो इन सभी को टिकट ना देकर आपको दिया गया। अब इन लोगों को कैसे मनाया जाए?
ये सारे लोगों से बात होती थी मेरा पहले भी, और इंशाल्लाह मैं फिर बात करूंगा। अब फिर मैं शुरू मतलब उनको नए सिरे से बात करूंगा, क्योंकि उस वक्त एक दोस्त की हैसियत से हम लोग मुलाकात करते थे, तो सारे लोग का एक ही मिशन था कि बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब के मिशन को, मैसेज को लोगों तक पहुंचाना, उनके मिशन को कामयाब करना, और सब उसी काम में लगे हुए थे। और सब आपस में हम लोग चर्चा भी कर रहे थे कि टिकट जिसको मिले हम लोगों को साथ देना है। मैं आपने देखा होगा कई इंटरव्यू में मैंने कहा भी, लोगों से भी मैं यही कह रहा था कि आप मीम से जुड़े रहिए, AIMIM से जुड़े रहिए, कैंडिडेट चाहे जो भी हो। तो पार्टी ने मुझे चुना है, पार्टी ने नहीं, लोगों ने ही मुझे चुना है। जो चूँकि सर्वे रिपोर्ट आया उसी बिना पर मैं चुना गया हूँ, और लोगों ने जब चुना है तो मैं समझ रहा हूँ कि सारे लोग, मेरे जितने भी कैंडिडेट, भावी कैंडिडेट थे, सारे लोग, मैं समझ रहा हूँ सारे लोग साथ देंगे और मिलजुल करके हम लोग चुनाव लड़ेंगे और इसको कामयाब करेंगे।
bahadurganj vidhansabha से यानी एनडीए की पार्टी, वीआईपी की पार्टी जो है, वीआईपी जो पार्टी है, तो वहाँ से टिकट मिला है लखनलाल पंडित को। terhagachh के जनता का मूड है कि हम अपने क्षेत्र के विधायक बनाएंगे, इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, क्षेत्रवाद का हमारे यहाँ कोई मसला ही नहीं है। जो कई बार ऐसा स्लोगन दिया गया लेकिन लोग इसको नकार दिए इस मसले को, चूँकि शुरुआत से भी ऐसा चल रहा है। तो लोगों का मंशा है विकास का, वो लोग एक अच्छा कैंडिडेट, एक अच्छा चेहरा ढूंढ रहे थे जो मेरे शक्ल में उनको मिला है। मैं समझ रहा हूँ कि लोग मुझे एक बार मौका देंगे और मैं लोगों से भी अपील करूँगा कि एक बार मुझे मौका दे, मैं उनके हर उम्मीद पर खरा उतरूँगा।